देखिए, जो सरकार का नीति इसके पीछे था कि एक मीठा जाल फेंका जाए, मतलब को मीठी गोली दी दे उसके बीच में जहर हो। सरकार का उसे पीछे मंशा सब किसी ना किसी तरीके से इस आंदोलन को समाप्त कराया जाए, माना उसके बाद कुछ भी ना जाए तो ठीक था। बहुत सारे हमारे भी संगठन है, पूरे देश के संगठन है, अलग अलग राय हो सकती है। जब हमने सभी को मिलकर उस पर अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यू से बात की और सभी ने मिलकर, ऐसी कोई बात नहीं हो, सभी ने शाम को मिलकर एक मत होकर निर्णय लिया कि हम जो सरकार का प्रस्ताव है दो टुक उसको रद्द करते हैं, और जो हमने पहले बात की है क्योंकि खेती के कृषि के तीन कानून रद्द किए जाएं और आ, सरकारी फसल की खरीद का गारंटी वाला नया कानून लेके आया जाए। ये ये मुख्य मुद्दा होगा इसमें। तो किसानों के बीच कुछ भी जिस तरह की प्रचार माध्यमों में बात रही, कोई खींचातानी नहीं थी, कोई ऐसे। हाँ, अपनी बात रखने का मैं प्रस्ताव के हक में भी बोल सकता हूँ, कोई प्रस्ताव के विरोध में भी बोल सकता। जब डिबेट होती है, डिबेट के बाद निर्णय पूरी आम सहमति से हुआ है। और देखिए, जो मीटिंग का जब प्रस्ताव हम उसको बता देंगे भी ये प्रस्ताव तो हमने खारिज कर दिया, तो हम अपने जो मूल प्रश्न है पहले जो हम उठाते रहे वही उन्हीं प्रश्नों के ऊपर जो बातचीत घूमेगी। अब सरकार कोई नया प्रस्ताव लाती है या मुझे लगता है ये जो प्रस्ताव उन्होंने भेजा इसके वो डिबेट करेंगे भी आपको इसमें क्या गलत लगता है, आप क्यों हमारा प्रस्ताव ठुकरा देंगे, तो हमको उसको पूरा दलील पूर्ण जवाब देंगे कि जो आप कमेटी बना रहे हैं, जैसे आप देखें कृषि के ऊपर बहुत सारे आयोग बने हैं, डॉक्टर स्वामीनाथन कमीशन का आयोग बना तो उसकी सिफारिशें किसने लागू की? अगर कमेटी की बात हम मान लें, मान भी लें, तो आप बताइए कमेटी को क्या अधिकार कि पार्लियामेंट के जो कानून पास हुए उसको रद्द करने का निर्णय ले सकती है? अगर कोई निर्णय लेती है उनको कोई मानेगा कि नहीं मानेगा, इस बातचीत की गारंटी कौन देगा? तो इस बात पे चर्चा हो सकती है। हम चर्चा करेंगे MSP सरकार सभी फसलों की खरीद के ऊपर और कृषि के तीन कानून रद्द करने पे। दो कानून उनका दावा है सरकार का भी हमने मान लिए हैं, तो हम चाहेंगे इसका कोई ना कोई लीगल प्रोविजन हमें दे दें। तो हमारी मूलतः जो चार मांगे हैं उस मांगों के ऊपर ही आज की चर्चा कंसल्टेशन करेगी।